तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं a to Z drop के बारे में, ठीक है। इस वीडियो में हम आपको सारा जानकारी देंगे कि a to Z drop किस बीमारी में दिया जाता है, कैसे काम करता है, इसका साइड इफ़ेक्ट यानी इसका नुकसान क्या है और इसका पीने का तरीका क्या है, किन बच्चा को देना चाहिए, किन बच्चा के लिए फ़ायदा है या नुकसान है, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम जान लेते हैं a to Z drop के बारे में संपूर्ण जानकारी। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि ये जो a to Z drop है ये एल्कम कंपनी का है, जो कि एल्कम कंपनी एक ब्रांडेड और ओरिजिनल दवा बनाता है, ठीक है। और इस ड्रॉप में मल्टीविटामिन, मिनरल, लाइसिन और कई प्रकार के विटामिन को मिला करके इसका तैयार किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो दवा है दोस्तों, मुख्यतः हम बच्चा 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 को देते हैं। वही इस बच्चा को इसका इस्तेमाल क्यों किया था आप ये जान लीजिए। देखिए, कोई भी बच्चा को ये दवा देने के लिए हम आपको सजेस्ट करेंगे, क्योंकि ये दवा आप बिना किसी बीमारी को भी दे सकते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चा को ये जो दवा अगर आप देते हैं तो बच्चा को फुर्तीला बनाता है, ठीक है। जैसे कोई बच्चा पतला है तो पतला है तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। माइंड को विकसित करने के लिए, ब्रेन को विकसित करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। और बच्चा को यानी कि शरीर के स्वस्थ रखने के लिए, शरीर को फुर्तीला बनाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं, बस यही इसका फ़ायदा है। और इसका पिलाने का तरीका का बात करें तो दोस्तों देखिए, एक महीना से लेकर के और न तीन महीना के बच्चे को आप zero point five M L यानी कि पाँच बूंद सुबह शाम दे, और तीन महीना से छः महीना को आठ बूंद, और छः महीना से नौ महीना के बच्चे को दस बूंद, और नौ महीना से एक साल के बच्चे को बारह बूंद सुबह शाम दे, ठीक है दोस्तों। और एक साल से ऊपर के व्यक्ति को मैं सजेस्ट करूँगा कि ये a to Z drop नहीं दें, इसके लिए एक सिरप आता है, जब ऊपर जाता है तो उसे तो आप तीन साल तक के बच्चे को इसको दे सकते हैं, लेकिन एक साल तक के बच्चे को देना अच्छा होता है, ठीक है। ये किसी भी मेडिसिन दुकान पर आपको आसानी से मिल जाएगी, उनसठ रुपये का है। ये दवा पीने से बच्चा को एनर्जी आएगा, फुर्तीला होगा, ठीक है, शरीर स्वस्थ रहेगा, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी।